सीमेंट कंपनी को हुआ बड़ा घाटा, शेयर बुरी तरह बिखरा, दिग्गज निवेशक का है दाव। सीमेंट बनाने वाली इंडिया सीमेंट्स लिमिटेड को 31 मार्च 2023 को समाप्त चौथी तिमाही में 217.79 करोड़ रुपए का घाटा हुआ। कंपनी ने पिछले वर्ष की इसी तिमाही के दौरान 23.71 करोड़ रुपए का घाटा दर्ज किया था। कंपनी के अनुसार इसका मुख्य कारण ईंधन और बिजली की लागत में रिकॉर्ड वृद्धि है। हालांकि कुल आय मार्च 2023 को समाप्त तिमाही में बढ़कर एक हजार चार सौ उनासी दशमलव आठ नौ करोड़ रुपए रही, जो एक साल पहले इसी तिमाही में एक हजार तीन सौ छियानवे दशमलव सात दो करोड़ रुपए थी। पूरे वित्त वर्ष 2022 से 23 में कंपनी को एक सौ अट्ठासी दशमलव पाँच पाँच करोड़ रुपए का घाटा हुआ है, जबकि इससे पूर्व वित्त वर्ष में अड़तीस दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ था। बिखरा कंपनी का शेयर तिमाही नतीजों के अगले दिन यानी गुरुवार को इंडिया सीमेंट्स लिमिटेड के शेयर में करीब तीन प्रतिशत तक की गिरावट आई। यह शेयर गिरकर एक सौ इक्यासी रुपये के स्तर पर आ गया। कंपनी का मार्केट कैप 5730 करोड़ रुपए है। इस शेयर ने पिछले छह महीने में निवेशकों को 25 प्रतिशत तक का निगेटिव रिटर्न दिया है। वाईटीडी आधार पर भी यह शेयर 17 प्रतिशत तक लुढ़क चुका है। दिग्गज निवेशक का दाव। मार्च 2023 तिमाही के दौरान इंडिया सीमेंट्स के शेयर होल्डिंग पैटर्न के मुताबिक दिग्गज निवेशक राधाकिशन दमानी के पास कंपनी में तीन करोड़ इक्यावन लाख बत्तीस हजार छह सौ पैंसठ पूरी तरह से चुकता इक्विटी शेयर या ग्यारह दशमलव तीन चार परसेंट हिस्सेदारी थी। वहीं राधाकिशन दमानी और गोपीकिशन दमानी के पास संयुक्त रूप से इकतालीस लाख उनचास हजार उनतीस शेयर या इंडिया सीमेंट्स में एक दशमलव तीन चार परसेंट इक्विटी हिस्सेदारी थी।